तो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के साथ। Sources to study history of ancient India, ancient India. सबसे पहले तो मैंने आपको यही बताया था कि इतिहास क्या है। हिस्ट्री का मतलब है पास्ट के बारे में जानना, और पास्ट का मतलब यहाँ पर पिछले कुछ वर्ष नहीं है, बल्कि पास्ट का मतलब लाखों साल पहले की बात भी है। क्योंकि हम लोग अगर यहाँ मानव का इतिहास पढ़ रहे हैं, ह्यूमन बीइंग के बारे में पढ़ रहे हैं, क्योंकि हिस्ट्री का मेन सब्जेक्ट या मेन थीम ह्यूमन बीइंग ही है। ह्यूमन बीइंग की सोसाइटी कैसे बनी, उसके कल्चर का डेवलपमेंट कैसे हुआ, पूरी विकास की ये कहानी कि मानव के विकास की क्या यात्रा रही, उसकी जर्नी कैसी रही, यही हिस्ट्री है। तो मनुष्य के जीवन की शुरुआत इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर हम देखें तो लगभग ढाई लाख साल पहले हुई। तो जो बातें ढाई लाख साल पहले शुरू हुई वो आज हम कैसे जान सकते हैं? उसके लिए हमें कुछ एविडेंसेस चाहिए, कुछ सोर्सेस चाहिए। तो उन्हीं को कहते हैं इतिहास जानने के साधन। और मैंने आपको क्या बताया था कि इतिहास जानने के कौन-कौन से साधन होते हैं? आर्कियोलॉजी और लिटरेचर। आर्कियोलॉजी क्या है ये भी आपको समझा कि आर्कियोलॉजी का मतलब हो गया जिसमें हम पुरानी चीजों को इकट्ठा करते हैं, वो चाहे जमीन के नीचे दबी पड़ी हुई है या चाहे सरफेस पर मौजूद है। सरफेस पर मौजूद का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए एक इमारत है, आप दिल्ली में कुतुब मीनार में जब जाते हैं तो वहां पर देखते हैं एक आयरन पिलर है। वो आयरन पिलर आज का नहीं है बल्कि वो गुप्ता पीरियड का है, लेकिन वो आयरन पिलर भी हमारे लिए एक सोर्स है, उससे हमें इतिहास की बहुत सारे बातें पता चलती हैं। तो इस तरह की चीजों को जो सरफेस पर स्ट्रक्चर के रूप में मौजूद है, इनको भी आर्कियोलॉजी कहा जाता है। लेकिन आर्कियोलॉजी का एक बहुत बड़ा पार्ट ऐसा भी है जो जमीन के नीचे छिपा पड़ा हुआ है, जहां पर ये दबा पड़ा हुआ है उस जगह को क्या कहते हैं, मैंने क्या बताया था, माउंड, यानी उसे टीला कहा जाता है। और इसी माउंड को एक्सकेवेट करते हैं, यानी इसका उत्खनन करते हैं और इन चीजों को उससे बाहर निकालते हैं और उसके बाद हिस्ट्री रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। तो हम लोग कल इस पर डिस्कशन कर रहे थे। कल मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इस पर आपको पढ़ाया था। मैं एक एक करके पहले उसको पूछ लेता हूँ, आप रिप्लाई करेंगे, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा है उसमें हम लोग सबसे पहला सोर्स डिस्कस कर रहे हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्स।
पुरातात्विक स्रोत। तो पुरातात्विक स्रोत को लेकर के, हाँ, हम्म हम्म, तो वही तो बात हुई, मतलब कि जो चीज उस पे लिखावट है उसके अध्ययन से तारीख पता लगाई जाती है। वही मैंने दूसरे वर्डिंग में लिखा दिया। तो आपके पेपर में जो क्वेश्चंस फ्रेम होंगे ना, आप कंसेप्ट क्लियर है तो वर्डिंग बदल जाए उससे दिक्कत नहीं। जो पुराने लेख है वो किस समय लिखे गए, कैसे लिखे गए, स्क्रिप्ट कब आई, उसकी स्टडी ही पैलियोग्राफी, उसी से डेट्स पता चलती है। तो चाहे एग्जाम में ऐसे पूछ लेंगे कि पुराने लेखों का अध्ययन करने का जो विज्ञान है उसे क्या कहते हैं, तो पैलियोग्राफी आंसर लगाना, या डेट्स करके पूछ लेंगे तो आंसर ही लगाना, ठीक है। हाँ, मेरा पहला प्रश्न आप सबसे है कि भारत में पुरातत्व का जनक किसे माना जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को। और भारत में पुरातत्व का काम यानी आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन का काम कौन सा डिपार्टमेंट करता है? एएसआई। और एट प्रेजेंट एएसआई डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। ये किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर काम करता है। पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई थी? 1861 में हुई थी। फिर इसके बाद पुरातत्व के अंतर्गत हम लोग बात कर रहे थे कि सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स है इंस्क्रिप्शन, अभिलेखों की बात हो रही थी। तो अगर आपके पेपर में आया कि भारत का सबसे पुराना अभिलेख कहाँ से मिला है? हड़प्पा से। हड़प्पा की मोहरों पर मिला, सील्स ऑफ हड़प्पा। लेकिन ये अभिलेख हमारे काम का क्यों नहीं है? क्योंकि इसकी स्क्रिप्ट अभी तक पढ़ी नहीं गई। भारत का सबसे पुराना पढ़ा गया अभिलेख कौन सा है? अशोक का अभिलेख है। तो हम लोग शायद अशोकन इंस्क्रिप्शन पर ही बात कर रहे थे और यहाँ तक हम लोगों ने सारी चीजें लिख भी ली थी। एक बार लास्ट में मुझे बस इतना बताइएगा कि लास्ट लाइन क्या थी। हाँ, तो मैं एक बार इसी को क्विक रिवाइज फिर से कर दे रहा हूं। मैंने ये कहा कि भारत में लेखन कला के बारे में जो सबसे पहली जानकारी मिलती है वो हड़प्पा से जो सील्स मिली हैं उससे मिलती है। हड़प्पा की सील्स पर बहुत सारे लेख मिले हैं, हालांकि वो लेख अभी तक पढ़े नहीं जा सके क्योंकि उसकी स्क्रिप्ट मैंने बताया कैसी है, पिक्टोग्राफिकल है, यानी चित्राक्षर है। उसको पढ़ने का प्रयास अभी भी जारी है, लेकिन अभी तक उसके बारे में कुछ विशेष जानकारी नहीं मिल पाई। तो भारत का जो सबसे पुराना पढ़ा गया अभिलेख था वो मौर्य सम्राट अशोक का अभिलेख था। अशोक ही भारत का पहला ऐसा राजा हुआ जिसने भारत में इतिहास का विवरण पत्थरों पर लिखवाना शुरू किया। यानी वो जो काम करते थे वो चाहते थे कि यहाँ पर उसका रिकॉर्ड रखा जाए। एक और बात थी, जैसे आज आप जानते हैं कि अगर सरकार जनता के साथ संवाद करना चाहती है, यानी पब्लिक के साथ कम्युनिकेट करना चाहती है, तो बहुत सारे मीन्स हैं। जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी टीवी पर आ गए और सब कुछ लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, या आपने समाचार पत्रों में पढ़ लिया। अब जरा आप उस जमाने को सोचिए जब सम्राट है अशोक, अशोक राजा है देश का, वो अपने देश की प्रजा को कोई मैसेज देना चाहता है, तो मैसेज कन्वे करने का माध्यम क्या है? रेडियो ब्रॉडकास्ट हो नहीं सकता, टेलीविजन है नहीं, न्यूज़पेपर छपते नहीं है, तो आखिर वो जनता तक अपनी बात पहुंचाए कैसे? क्योंकि राजा तो मगध में बैठा हुआ है, पाटलिपुत्रा में बैठा है और उसका राज्य तो मैसूर तक फैला हुआ है। तो या तो कोई दूत भेजा जाए, अब पता चले मैसेज आज का है, वो दूत चला यहाँ पर पाटलिपुत्रा से मैसूर के लिए दो महीने बाद वहां पहुंचा। या एक तरीका ये है कि पत्थरों पर चीजें लिखवाई गई, उसको यहाँ पर इंस्क्राइब्ड किया गया, यानी छीनी हथौड़ी से काट कर लिखा गया। जब सारे यहाँ पत्थर तैयार हो गए तो उसको अलग-अलग जगह पहुंचा दिए गए और उसे यहाँ पर एक माइलस्टोन की तरह पर रख दिया गया। यानी विजिटर्स जहां पर आ जा रहे हैं वहां उसको बराबर नोटिस कर सकते हैं कि इस पर कोई बात लिखी है। और मान लीजिए उस पर मैसेज कन्वे किया गया सम्राट अशोक का आदेश, तो इसके माध्यम से वो अपनी जनता तक अपनी बात पहुंचाता था। ऐसा करने वाला पहला शासक भारत का हुआ सम्राट अशोक, और इसीलिए अशोक का इतिहास हमें ज्यादातर उसके अभिलेखों से पता चलता है। जैसे आप लोग हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि अशोक अपने प्रारंभिक जीवन में, अर्लीस्ट लाइफ में बहुत क्रूएल नेचर का व्यक्ति था, और उसने यहाँ पर आप देखेंगे सत्ता पाने के लिए अपने बड़े भाई के परिवार के सदस्यों की भी हत्या की थी, सुसीम को मार करके सत्ता पाई थी। और उसके बाद उसने अपने राजा बनने के आठ साल बाद एक स्टेट पर अटैक भी किया, कलिंगा पर, और कलिंग में लाखों लोग मारे गए। ये सारी बातें हमें पता कहाँ से चलती कि कलिंग पर उसका आक्रमण हुआ था, उसके कोरोनेशन के आफ्टर एट ईयर हुआ था। ये सारी बातें पत्थर पर लिखी हुई और ये आज नहीं लिखी गई, ये खुद अशोक ने लिखवाया था। उसी का नाम कलिंगा एडिक्ट भी है या उसको थर्टींथ रॉक एडिक्ट कहा जाता है। तो ये हमें एक तरीके से हिस्टोरिकल सोर्स के रूप में इस्तेमाल करने में काम आता है। तो भारत के इतिहास की बहुत सारी जानकारी हमें अभिलेखों से मिलती है और अशोक के अभिलेख इसमें सबसे महत्वपूर्ण है। लेकिन केवल इतने ही नहीं, प्राचीन भारत के इतिहास के कई अभिलेख मिले हैं, लगभग अब तक ढाई हजार अभिलेख खोजे जा चुके हैं। तो ऐसा नहीं कि सारे अभिलेख आपके एग्जाम में आएंगे, लेकिन आप उसमें से आठ दस ऐसे अभिलेख हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं कि ये किस शासक के हैं, वो आपको याद करना होगा। मैंने कल आपको एक पॉइंट बताया था कि अशोक के जो अभिलेख मिले वो किस लैंग्वेज में लिखे गए हैं, किस भाषा में? प्राकृत में। भाषा और लिपि का अंतर ध्यान रखिएगा, नहीं पता चले कि ऑप्शन में वो भी रहे, आप टिक करके वो आ जाओ। जैसे मैं आपसे मान लीजिए को आप हिंदी में लिख रहे हैं, तो ये भाषा तो हिंदी है, लेकिन जो लिपि है इसका नाम क्या है? देवनागरी। दोनों में अंतर हुआ। जैसे आपकी लैंग्वेज लिखने की इंग्लिश है, लेकिन आप स्क्रिप्ट जो यूज कर रहे हैं वो रोमन कहलाएंगे। तो ऐसे ही अशोक के सारे अभिलेख प्राकृत भाषा में लिखे गए। मैं बार बार बच्चों एक बात समझाता हूं कि जीएस पढ़ने में दो बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। एक, आप अपने पूरे कंटेंट को कितना कंसाइज मैनर में, कितना प्रिसाइज मैनर में बनाते हैं, उसी से आपकी तैयारी बहुत अच्छी होती है। आप जीएस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सब कुछ नहीं पढ़ सकते, सब कुछ नहीं जान सकते। आपके सामने पहला चैलेंज है कि आप अपने मैटर को कंसाइज करें, यानी समुद्र है उसमें से मोती निकालना। तो अगर आप इस चीज में सक्षम होते तो शायद यहाँ पर आप बैठे भी नहीं होते। आप एक उम्मीद से बैठे कि मोती निकालने का काम आप करिए और बाकी हम उसे जो है माला बना लेंगे, यानी उसको आपको पिरोना है। तो आपका काम बस इतना है कि जितना मैं नोट्स क्लास में डेवलप करूं, बनवाऊं, समझाऊं, आप याद करते जाएं। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी मैंने नोटिस किया है कि आप जब चीजों को बहुत ब्रॉडली समझते हैं तो कुछ दूसरे प्रश्नों का भी उत्तर देने में आप सक्षम हो जाते हैं। जरूरी नहीं हर चीज आप जाने ही, कभी-कभी आपको कॉमन सेंस अप्लाई करना होता और उत्तर देना होता। लास्ट ईयर ही एसएससी के एग्जाम में एक प्रश्न आया जो कि मैंने क्लास में कभी डिस्कस भी नहीं किया था, लेकिन मैंने जो पढ़ाया था उसी से उसका आंसर था। अब मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि अशोक ने अपने अभिलेखों में प्राकृत भाषा का ही इस्तेमाल क्यों किया, बताइए। उस समय सबसे ज्यादा चलन अगर देखा जाए पढ़े लिखे लोगों की भाषा थी संस्कृत। भारत की सबसे क्लासिकल लैंग्वेज, सबसे पुरानी भाषा या तो तमिल है दक्षिण में या संस्कृत है। लेकिन फिर भी अशोक ने प्राकृत भाषा का इस्तेमाल क्यों किया? हाँ, आपने थोड़ा सा सही कॉमन सेंस लगाया। आप ऐसे समझिए कि मोदी जी एक गांव में गए चुनावी भाषण देने, चुनाव होने वाला है, गांव जाएंगे, गांव की भीड़ आई और वो लगे इंग्लिश में प्रवचन देने, तो कोई भी इंसान उनसे कनेक्ट हो पाएगा कि हमारे प्रधानमंत्री जी क्या कह रहे हैं? इसीलिए चुनाव के दौरान आप देखते होंगे बड़े से बड़ा नेता वहां की लोकल लैंग्वेज में बात करना चाहता, जनता से अच्छे से संवाद कर सके। अशोक के समय, उस समय पूरे उत्तर भारत में जो आम जन की भाषा थी, क्योंकि आम जन बहुत पढ़ा लिखा नहीं था, निरक्षर लोग भी तो आखिर भाषा का प्रयोग करते थे, तो उनकी जो आम जन की भाषा थी वो थी प्राकृत। एसएससी ने प्रश्न क्या पूछा, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्राचीन भारत की लिंगुआ फ्रैंका क्या थी? लिंगुआ फ्रैंका की हिंदी लिखी थी।
ईसा पूर्व छठी शताब्दी में प्राचीन भारत की जनसंपर्क भाषा क्या थी? ऑप्शन में संस्कृत भी था, ऑप्शन में हिंदी भी था, ऑप्शन में तमिल भी था और ऑप्शन में प्राकृत भी था। तो आंसर क्या लगाना था? प्राकृत। अगर पाली दिया होता तो एक बार मैं कहता कि हाँ कंफ्यूजन हो सकता था, क्योंकि उस समय पाली भी प्रचलन में था, लोग पाली में ज्यादा बातें करते थे, हिंदी तो डेवलप ही नहीं हुई थी। प्राचीन भारत में या तो पाली भाषा प्रचलन में थी या प्राकृत भाषा। तो जनसंपर्क भाषा उसे कहा जाता है जिसमें आम जनता से संवाद हो, इसीलिए अशोक ने अपने अभिलेख प्राकृत भाषा में लिखवाए। अब मान लीजिए मैं नहीं भी पढ़ाता हूं, ऐसा प्रश्न आ गया तो आपको एक कॉमन सेंस यहाँ पे अपने से लगा के आंसर प्राकृत ही लगाना था। समझ में आ गया? तो आप यहाँ ब्रैकेट में केवल एक चीज लिख लीजिएगा, ब्रैकेट में वहां नोट में चाहे मेंशन कर दीजिएगा, हम्म, नोट में लिख लीजिए वहां नीचे लिखिए most of the Ashokan inscription, most of the Ashokan inscription, most of the Ashokan inscription, inscription were written in, were written in, written in Prakrit language, written in Prakrit language, in Prakrit language, which was, which was lingua franca, lingua franca, L I N G U A F R A N K A, lingua franca of ancient India at that time, of ancient India at that time, but some inscriptions, but some inscriptions in the northwestern region, in the northwestern region, northwestern region were written in, were written in Kharosthi script, Kharosthi script, Kharosthi script, Kharosthi script.
and some inscriptions and some inscriptions are in Aramaic and Greek, are in Aramaic, are in Aramaic, Aramaic and Greek script, and Greek script, which were found from, which were found from, which were found from Tarekuna, Tarekuna, Tarekuna in Kandahar of Afghanistan, in Kandahar of Afghanistan, in Kandahar of Afghanistan. Ashok के अधिकतर अभिलेख, अशोक के अधिकतर अभिलेख, वहाँ पे मैंने एक लाइन जो बोली है, most of the Ashokan inscriptions were written in Prakrit language and Brahmi script. Brahmi छूट गया था, वो लिख लीजिएगा। Most of the Ashokan inscriptions were written in Prakrit language and Brahmi script, ऐसे कर दीजिएगा, एंड ब्राह्मी स्क्रिप्ट। अशोक के अधिकतर अभिलेख, अशोक के अधिकतर अभिलेख प्राकृत भाषा में, प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, लिखे गए हैं। प्राकृत भाषा उस समय, प्राकृत भाषा उस समय, प्राकृत भाषा उस समय प्राचीन भारत की, प्राचीन भारत की, प्राचीन भारत की जनसंपर्क भाषा थी। प्राचीन भारत की जनसंपर्क भाषा थी। प्राचीन भारत की जनसंपर्क भाषा थी, जनसंपर्क भाषा थी। लेकिन अशोक के कुछ अभिलेख, लेकिन अशोक के कुछ अभिलेख।
जो उत्तर पश्चिम भारत में मिले हैं, जो उत्तर पश्चिम भारत में मिले हैं, उत्तर पश्चिम भारत में मिले हैं, खरोष्ठी लिपियों में हैं, खरोष्ठी लिपियों में हैं, खरोष्ठी लिपियों में हैं, खरोष्ठी लिपियों में हैं। इसी तरह अफगानिस्तान के कंधार में, इसी तरह अफगानिस्तान के कंधार में सरेकुना नामक स्थान से, सरेकुना नामक स्थान से, सरेकुना नामक स्थान से स्थान से अरामाइक और यूनानी लिपियों वाले अभिलेख भी मिले हैं। अरामाइक और यूनानी लिपियों वाले अभिलेख भी मिले हैं। अरामाइक और यूनानी लिपियों वाले अभिलेख भी मिले हैं मिले हैं। तो अगर अभिलेखों पर आपसे प्रश्न पूछा गया पेपर में, जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके सामने नोट्स में है। जैसे पहला प्रश्न हो गया कि अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? एपिग्राफी। अभिलेखों की तिथियों का अध्ययन क्या कहलाता है? पैलियोग्राफी। भारत का सबसे पुराना अभिलेख कहाँ से मिला है? हड़प्पा की मोहरों पर। भारत का सबसे पुराना पठनीय अभिलेख किसका है? सम्राट अशोक का। अशोक के अभिलेखों की खोज किसने की थी? स्टीफेन थेलर ने। अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले पढ़ा किसने था? जेम्स प्रिंसेप ने। फिर इसके बाद अशोक के अभिलेखों में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? प्राकृत का। अशोक के अभिलेखों में ज्यादातर किस लिपि का प्रयोग हुआ है? ब्राह्मी का। अशोक के कुछ अभिलेख किन अन्य लिपियों में लिखे गए हैं? खरोष्ठी, अरामाइक और ग्रीक। अरामाइक और ग्रीक वाले तो सरेकुना से मिले हैं। एनसीईआरटी क्लास सिक्स की बुक आप पढ़ेंगे तो उसमें उसकी इमेज भी दी हुई है जो अभिलेख मिला है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हैं कि अशोक के इतिहास को जानने का ये एक प्रमुख साधन है। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जुड़ जाता है कि अशोक के जितने भी अभिलेख मिले, चौदह बड़े अभिलेख मिल चुके हैं, वैसे लगभग डेढ़ सौ अभिलेख खोजे गए, लेकिन उनको अलग-अलग कैटेगरी में बांटा गया। तो उनमें से कुछ मेजर एडिक्ट कहलाते हैं, कुछ माइनर एडिक्ट कहलाते हैं। चौदह बड़े अभिलेख हैं और उन अभिलेखों में एक बहुत इंपॉर्टेंट उसका अभिलेख मिला है जो है तेरहवां शिलालेख, थर्टींथ रॉक एडिक्ट। अशोक के अभिलेखों में जितने भी अभिलेख आए हैं उसमें केवल चार को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सब पर नीचे उसका नाम नहीं लिखा है, बल्कि उसकी जगह पर एक नाम लिखा हुआ मिलता है, देवा नाम पियदस्सी।
तो इस नाम का प्रयोग अशोक की टाइटल के लिए हुआ है। ये बाद में पाली लिटरेचर से पता चला कि देवा नाम पियदस्सी ये किसका नाम था? सम्राट अशोक का। दरअसल अशोक ने जब बौद्ध धर्म अपना लिया था तो उसके बाद उसने यहाँ पर अहिंसा के सिद्धांतों पर काम करना शुरू किया। नॉन वायलेंस की थ्योरी उसने अडॉप्ट की और बौद्ध धर्म को कहते हैं पूरी दुनिया में उसने फैलाया। इसीलिए अशोक को अशोका द ग्रेट कहा जाने लगा। कहते हैं बौद्ध धर्म श्रीलंका में भी पहुँचा, बौद्ध धर्म तिब्बत में भी पहुँचा, बौद्ध धर्म साउथ ईस्ट एशिया में भी पहुँचा और इसके लिए अशोक ने काफी एफर्ट लगाए थे। शायद आप लोग जानते भी हो कि उसने एक नए ऑफिसर को अपॉइंट किया था जिनका काम ही यही था कि वो एम्बेसडर बन करके रिलीजियस सरमन के लिए जाते थे, यानी वो रिलीजियस एम्बेसडर बनते थे, अलग-अलग देशों में भेजे जाते थे। अशोक ने अपने बेटे महेंद्र और बेटी संघमित्रा को भी श्रीलंका के राज दरबार में इसीलिए भेजा था। तो इस कारण से बौद्ध धर्म पूरे दुनिया में फैला। बल्कि इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि बौद्ध धर्म जहाँ से पैदा हुआ वहाँ तो आज इसका महत्व कम हो गया है, लेकिन जहाँ बाहर गया था वहाँ का ये डोमिनेटिंग रिलीजन बन गया। जैसे आज भी श्रीलंका में, चाइना में, थाईलैंड में ये सब बौद्ध धर्म वाले देश माने जाते हैं। फिर हम्म क्या करें? हाँ बोलिए बोलिए, कोई दिक्कत नहीं। श्रीलंका में क्रिश्चियनिटी का प्रभाव तो है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन एक समुदाय है सिंहलियों का जिसमें बुद्धिज्म का प्रभाव ज्यादा है। बाकी आज तो रिलीजियस कंडीशन ये कि लगभग सभी धर्मों का प्रचार प्रसार हर जगह हुआ है। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर अशोक के शासनकाल की बहुत सारी अहम घटनाओं की जानकारी हमें उसके अभिलेखों से ही मिलती है। फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने आपसे कहा केवल अशोक ही नहीं है कि जिनका अभिलेख मिला है, अशोक के बारे में और भी बहुत सारी बातें जब हम लोग मौर्य सम्राट का इतिहास पढ़ेंगे तो डिस्कस करेंगे। जैसे क्या पता ऐसा ही प्रश्न आ जाए कि अशोक ने किससे इंस्पायर्ड होकर के ऑफिशियल इंस्क्रिप्शन लिखवाना शुरू किया था। तो जब मैं आगे आपको पढ़ाऊँगा प्राचीन भारत पर विदेशी आक्रमण, एक टॉपिक है कि एंशिएंट इंडिया पर फॉरेन अटैक भी हुए थे। जैसे आपसे पूछूँ कि प्राचीन भारत पर सबसे पहला विदेशी आक्रमण किसका हुआ था? नहीं, अरब तो बहुत आगे निकल गए, गौरी तो अब और आगे निकल गए। अरे मोहम्मद बिन कासिम ने तो 712 एडी में अटैक किया भाई, उससे पहले तो अलेक्जेंडर ही आया, उससे भी पहले अटैक हुआ है, फॉरेन अटैक में पूछ। हम्म? सिकंदर ही अलेक्जेंडर है। <laughs> सिकंदर उसका भारतीय नाम है, उसका ग्रीक नेम अलेक्जेंडर था।
उससे पहले अटैक हुआ था डेरियस का। ईरान के एक राजा हुए डेरियस और उन्होंने भारत पर अटैक किया था और डेरियस का ही नाम भारत में जो है दारा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो दारा के नाम से वो भारत में आक्रमणकारी के रूप में आया और उसने हिंदुस्तान को जीता और डेरियस से ही प्रभावित होकर के आगे चलकर अशोक ने अभिलेख लिखवाना शुरू किया, क्योंकि दुनिया में सबसे पहले इंस्क्रिप्शनल रिकॉर्ड डेरियस ने शुरू किया था, लेकिन वो भारत का राजा नहीं था, उसके किंगडम का नाम था हखामनी। तो हम लोग ये टॉपिक आगे पढ़ने वाले हैं, इसलिए यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है। बस ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको बताया कि एंशिएंट इंडिया पर सबसे पहला फॉरेन अटैक पर्सियंस का हुआ। उस समय उनको पारसी कहा जाता था, ईरानियों को। ईरान का पुराना नाम ही फारस था या पर्शिया। तो वहां का राजा था डेरियस, उसने सबसे पहले अभिलेख लिखवाए थे। अशोक उसी से इंस्पायर्ड था और उसने भारत में अभिलेख लिखवाने शुरू किए। फिर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे प्राचीन भारत के कुछ अन्य महत्वपूर्ण अभिलेख हैं, जिसमें मैंने आपका पेपर देखा कि सीधा प्रश्न आया कि अभिलेख किस शासक से संबंधित है, लेकिन आगे ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा डिटेल में प्रश्न आने लगे, उस अभिलेख के बारे में और कुछ पूछा जाए। जैसे मान लीजिए आप देखिए एक प्रश्न आया है कि जूनागढ़ अभिलेख किस शासक से संबंधित है। तो प्राचीन भारत में एक राजा हुए थे जिनका नाम था रुद्रदामन, शक डायनेस्टी के वो राजा थे। उनके बारे में हमें उनके जूनागढ़ अभिलेख से बहुत सारी बातें पता चलती हैं। तो ऐसे कई अभिलेख हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। अच्छा, एक चीज आप यहाँ पर सोचिए कि स्कंद गुप्त गुप्त वंश के राजा हुए और उनका टाइम पीरियड तो बहुत बाद का है, क्योंकि कुमार गुप्त के बेटे थे, यानी हम कह सकते हैं कि लगभग फिफ्थ सेंचुरी एडी में। जबकि आप यहाँ पर अगर रुद्रदामन की बात करें तो रुद्रदामन तो पोस्ट मौर्यन एज के, यानी वो पहले हुए। तो पहले का राजा जब स्कंदगुप्त पैदा भी नहीं हुए थे तो उसके अभिलेख में स्कंदगुप्त का वर्णन कैसे आया? हम्म, तो किसने लिखवा दिया होगा? हाँ, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही आपने सोचा। यानी पत्थर के उसी टुकड़े पर नीचे जो जगह थी उसमें स्कंदगुप्त ने अपना विवरण जोड़ दिया। ऐसा इसलिए किया क्योंकि इस अभिलेख में एक वर्णन था, गिरनार एक जगह गुजरात में जो जूनागढ़ में ही पड़ती है, वहां पर एक झील थी, उसका नाम था सुदर्शन झील। सुदर्शन झील पर एक डैम बनाया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के समय। फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनके ग्रैंडसन अशोका के समय इस डैम का रिकंस्ट्रक्शन किया गया, इसका पुनर्निर्माण किया गया, क्योंकि डैम थोड़ा सा टूट गया था तो इसे अशोक ने मरम्मत करवाई, रेनोवेट करवाया।
इसीलिए इस पर चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक का नाम भी लिखा इसी पत्थर पर, इस डैम के बारे में लिखा हुआ है। और जब यहाँ पर रुद्रदामन राजा बन गया तो उसने इस डैम का आकार और बड़ा करवाया, तो उसने भी उस पत्थर पर अपना नाम जोड़ दिया। और स्कंदगुप्त के समय इसी डैम की फिर मरम्मत कराई गई तो उसने भी अपना नाम नीचे जोड़ दिया। इसमें चार राजाओं का नाम आया। तो मुख्य तौर पर यह अभिलेख जो बहुत डिटेल में विवरण देता है वो रुद्रदामन का विवरण है, लेकिन इसमें अन्य शासकों का भी जिक्र मिलता है। तो यहाँ पर स्कंदगुप्त ने बिल्कुल सही आपने सोचा, नीचे जो जगह थी उसमें अपना नाम जोड़कर ये पूरा विवरण दे दिया कि ये डैम कब कब बनाया गया था और इसकी किसने किसने मरम्मत कराई। ये वही बात हो गई कि इंडिया गेट बना मान लीजिए अंग्रेजों के समय, लेकिन अभी मोदी जी ने उसको रेनोवेट करवाया तो वहां पर एक पत्थर का टुकड़ा जोड़ दिया गया है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के कर कमलों से इसका उद्घाटन हुआ, तो एक नाम और उसमें जुड़ गया। तो ये परंपराएं आज भी रहती हैं कि बना किसी और समय, लेकिन नए मंत्री या नई सरकार आ गई तो उसने भी अपना नाम वहां पर जोड़ दिया। समझ में आ गया? कल मैंने आप लोगों को बताया था कि किसी किसी राजवंश में या राजा के दरबार में उनके पैट्रॉन पोएट्स भी रहते थे, यानी उनके आश्रय में कुछ कवि रहते थे, या आप ये कह सकते हैं कि एक तरीके से ये उनके प्रशंसा में लिखने के लिए, इतिहास का विवरण प्रस्तुत करने के लिए लेखक रहते थे, जिनको कोर्ट राइटर भी हम कह सकते हैं। तो जो कोर्ट राइटर या कोर्ट पोएट होते थे वो राजाओं के प्रेज में जो पोएम लिखते थे या उसी को इंस्क्राइब्ड किया गया, उस तरह के इंस्क्रिप्शंस को क्या कहा जाता है? प्रशस्ति। और प्रशस्तियों पर भी आपसे कई बार प्रश्न आया है, जिसमें दो सबसे बड़े उदाहरण है, ये दो कम से कम याद रखिए, इससे ज्यादा पूछेगा भी नहीं। एक मैंने नाम क्या बताया था, प्रयाग प्रशस्ति, और दूसरा क्या बताया था, ऐहोल प्रशस्ति। तो पहला इसी में जोड़िएगा, अगला कितने हो गए, तीन। हाँ, चौथा लिखिए प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति मिला था इलाहाबाद के पास, जो इलाहाबाद का पुराना नाम प्रयागराज था, योगी जी की कृपा से फिर से वही नाम हो गया है प्रयागराज। तो प्रयागराज के पास एक जगह है कौशाम्बी, कौशाम्बी में ये पिलर पे मिला था और ये मुख्यतः हरिषेण नाम के एक पोएट हुए हैं, उन्होंने लिखा, संस्कृत में है।
और ये उनके जो कवि हैं, ये हरिषेण एक कवि हैं, उनके जो राजा थे समुद्रगुप्त, ये समुद्रगुप्त का पूरा विवरण देता है। समुद्रगुप्त ने पूरे भारत पे विजय अभियान चलाया था और पूरा नॉर्दर्न और सदर्न इंडिया उसने जीता था। इसी का पूरा विवरण इस अभिलेख में लिखा हुआ है कि समुद्रगुप्त ने कब कब कौन सा स्टेट जीता। यही कारण भी है कि अंग्रेजों ने आगे जब इस अभिलेख को पढ़ा तो उन्होंने समुद्रगुप्त को एक नाम दिया भारत का नेपोलियन, क्योंकि नेपोलियन भी यूरोप में ऐसे एक महान राजा हुआ जिसने लगभग पूरा यूरोप जीता था। तो समुद्रगुप्त की विजय गाथा का वर्णन या उसके विक्ट्री अचीवमेंट के बारे में डिस्क्रिप्शन किस अभिलेख में मिलता है? तो आंसर क्या लगाएंगे? प्रयाग प्रशस्ति। सम्राट अशोक के शासनकाल में कुछ समय के लिए प्रयागराज भी उसकी राजधानी रही। वैसे उनकी राजधानी थी पाटलिपुत्रा, लेकिन कुछ समय के लिए अशोक प्रयागराज में रहे और यहीं पर उनका एक और विवाह हुआ। उनके कई विवाह हुए थे, जिसमें से उनकी एक पत्नी यहाँ से थी, उनका नाम था कारुवाकी और उनके बेटे का नाम था तीवर। तो अशोक ने एक पत्थर पर अपनी रानी का नाम और उनके बेटे का नाम लिखवाया था, कारुवाकी और तीवर। उनका नाम इस अभिलेख पर लिखा गया। तो ये मूलतः अशोक के समय पत्थर के टुकड़े पर लिखा गया था, लेकिन ये बहुत बड़ा सा एक पिलर था, ऊपर केवल अशोक के रानी और उनके बेटे का नाम था। हरिषेण ने इसी पिलर पर समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का वर्णन पूरा कर दिया, मतलब उसे इंस्क्राइब्ड करवाया। और उसके बाद जब मुगल बादशाह बने अकबर, तो अकबर के समय कुछ समय के लिए राजधानी प्रयागराज फिर रही। उसी समय अकबर ने प्रयागराज का नाम बदल कर रखा था इलाहाबाद। दरअसल अल्लाहाबाद नाम रखा था, लेकिन धीरे धीरे वो नाम बदल कर हो गया इलाहाबाद, इसलिए इंग्लिश में अभी भी उसको इलाहाबाद ही लिखा जाता था। फिर यहाँ पर अकबर के समय ही ये अभिलेख कौशाम्बी से उठाया गया, कौशाम्बी में जहां पर इसे स्थापित किया गया था, और वहां से लाकर अकबर ने इसे अपने किले के अंदर रखवाया। गंगा नदी जहां संगम तट है वहीं पर अकबर का एक किला बना हुआ, आज भी वो किला है और उस किले के अंदर आज भी अभिलेख रखा हुआ है। तो जब अकबर ने इसे अपने किले में रखवाया तो नीचे इसी के यहाँ पर सबसे लास्ट में अपने बेटे जहांगीर का नाम भी लिखवा दिया। इसीलिए इसमें अशोक का नाम भी है, जहांगीर का भी नाम है, लेकिन यह अभिलेख मुख्यतः किसका विवरण देता है? समुद्रगुप्त का। क्लियर है ये? आगे लिखिए अगला। इस पे तो कम से कम पांच छह प्रश्न बन जाएंगे। एक प्रश्न हो गया, समुद्रगुप्त के राजकवि का नाम क्या था, ये अभिलेख किस भाषा में लिखा गया है, ये अभिलेख कहाँ प्राप्त हुआ है, या ये अभिलेख किस शासक के विषय में विवरण देता है, इस पर कितने शासकों का नाम है, या चार नाम देकर पूछेंगे किस एक का नाम नहीं है। एक ही टॉपिक से दसों प्रश्न बन सकते। ठीक है, लिखिएगा। अगला लिखिए, लिखिए मेहरौली आयरन पिलर।
Mehrauli iron pillar inscription, Mehrauli iron pillar inscription, Mehrauli लौह स्तंभ लेख, मेहरौली लौह स्तंभ लेख, ये कहाँ से मिला है? दिल्ली में। दिल्ली में एक जगह है मेहरौली, जब आप कुतुब मीनार घूमने जाएंगे तो वहीं पर ये आयरन पिलर इंस्क्रिप्शन आज भी मौजूद है। देखिए, आपको एक बात और स्पष्ट करूं कि भले इस चैप्टर का नाम है सोर्सेज, लेकिन पूरी एंशिएंट हिस्ट्री के बहुत सारे बेसिक चीजें भी यहाँ डिस्कस हो रही हैं। आप आगे पढ़ेंगे उसमें भी इसको दोबारा देखेंगे, लेकिन इसमें बहुत सारे फैक्ट के आंसर आपके पास है, तो आप इसको साथ-साथ में ही रिवाइज करते चलिएगा। एक बात फिर स्पष्ट करता हूं, कंटेंट अच्छा होना चाहिए, ये मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन उसका रिवीजन करना, उसको याद करना, ये आपकी जिम्मेदारी है। मेरा प्रयास ये है कि आप क्लास में जो सुनते हैं काफी चीजें क्लियर हो जाएं, वो याद रहें, लेकिन जब तक बार-बार रिवाइज नहीं करेंगे ये याद नहीं होगा। अल्टीमेटली आपको याद करना ही है। बाकी हम लोग आगे जब टॉपिक आएगा कहानी के रूप में पढ़ेंगे तो चीजें और लिंक होती जाएंगी, लेकिन जैसे ही ये टॉपिक आपका कंप्लीट होगा मैं आपका पहला यूनिट टेस्ट लूंगा, तो आप अभी से रिवीजन करते रहिएगा। ठीक है।